One or more recipients are not valid का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। जब भी आप किसी को कोई मेल करते हैं या कोई मैसेज करते हैं तो कई बार हम जो है मेल एड्रेस जो है कोई ठीक नहीं डालते हैं, यानी कि मान लीजिए किसी ईमेल एड्रेस में हमने कोई स्पेस डाल दिया या जो एट का साइन होता है वो प्रॉपरली नहीं लगाया या लास्ट में डॉट कॉम डॉट इन ये जो होता है वो नहीं लगाया, तो उसकी वजह से वो ईमेल जो है वो वैलिड नहीं होता है। तो आप जो भी एड्रेस डाल रहे हैं उसको एक बार चेक करिए, उसमें कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ है, हो सकता है या तो एक कोई ईमेल एड्रेस गलत है या एक से ज़्यादा भी गलत हो सकते हैं। तो इसका यही मतलब है कि एक या एक से अधिक जो प्राप्त करता है वो मान्य नहीं है, यानी कि जिसको मैसेज जाना है उसका एड्रेस या उसका नाम या उसका जो भी चीज़ आप डाल रहे हैं वो थोड़ी सही नहीं है, उसको एक बार ठीक करके चेक करके डालिए, उसके बाद ही आपका आगे प्रोसेस हो जाएगा। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोज़ को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।